माय डियर स्टूडेंट्स एक बार फिर से आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल टारगेट बोर्ड में। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे से होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और मन लगा करके पढ़ाई में लगे होंगे। लेकिन अब आप सोचेंगे कि सर अभी पढ़ाई कहाँ, अभी तो इलेवेंथ में एडमिशन लेने की तैयारी में लगे हुए हैं। जी हाँ, बिल्कुल, हम जानते हैं कि आप लोगों का मैट्रिक का रिजल्ट आ चुका है और बहुत अच्छे नंबर से आप लोग पास भी कर गए हैं और अब आप लोग इलेवेंथ क्लास में यानी इंटर में एडमिशन लेने की तैयारी में लगे हैं। लेकिन आपके दिमाग में एक सबसे बड़ा Confusion जो अभी भी कहीं ना कहीं आपको उलझन में डाल रहा है कि इंटर में हम Science स्ट्रीम लें या आर्ट्स लें या फिर Commerce लें। आप लोग अपने गांव में किसी भी गली मोहल्ले में चले जाइए, ज्ञान देने वालों की तादाद बहुत ज्यादा है। ज्ञान देने वाले पीछे नहीं रहते हैं, अपना ज्ञान फ्री में देते रहते हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि Science ले लो भाई, पढ़ने में तुम तेज हो। अगर थोड़ा सा पढ़ने में कमजोर रहे, कुछ लोग ज्ञान दे देंगे कि अरे भाई तुम आर्ट्स ले लो, तुमसे Science ना हो पाएगा। और अगर पढ़ने में कमजोर हो तो कुछ लोग और ज्ञान दे देते हैं कि ऐसा करो तुम Commerce ले लो। खास करके लड़कियों के लिए, लड़कियों को लोग तो सजेस्ट करते हैं ना कि तुम Science मत लो, आर्ट्स ही ले लो तो ज्यादा बेहतर है। तो हम यहां पर आपको यह बताने के लिए नहीं आए हैं कि आप Science ही ले लो, आप आर्ट्स ही ले लो, आप Commerce ही ले लो। बस एक रास्ता दिखाने के लिए आए हैं। बस कुछ चीजें हैं जिनको हम समझाने के लिए आए हैं ताकि आप लोगों को बेहतर तरीके से अपना स्ट्रीम चुनने में मदद मिल सके। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि परीक्षा आपको देना है, पढ़ाई आपको करनी है, आपके बदले कोई परीक्षा देने के लिए नहीं आएगा। जो आज आपको ज्ञान दे रहा है ना कि Science ले लीजिए, आर्ट्स ले लीजिए, Commerce ले लीजिए, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा, इसमें ज्यादा अपॉर्चुनिटी है, इसमें कम अपॉर्चुनिटी है, वो तुम्हारे बदले में आकर के परीक्षा नहीं देगा। पढ़ाई तुमको करनी है, एग्जाम तुमको देना है, तो स्ट्रीम भी सोच समझ करके अपने हिसाब से आपको ही चुनना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों, हम एक छोटा सा प्रयास कर रहे हैं, एक कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को बेहतर मार्गदर्शन कर सकूं ताकि आप लोगों को इंटर में कोई दिक्कत ना हो। और हां, एक बड़ी बात, यहां पर अगर आपका गलत डिसीजन होता है, क्योंकि आप लोग Science आर्ट्स Commerce में अभी उलझे हुए हो ना, अगर यहां पर आपका थोड़ा सा भी मिस्टेक होता है, आपका एक गलत डिसीजन जिंदगी आपका बर्बाद कर सकता है। कहीं ऐसा ना हो कि अभी आप लोग तो Science ले लिए, कहीं ऐसा ना हो कि अभी आप लोग आर्ट्स ले लिए और साल भर यानी इंटर जब पास कर गए, जब 12th एग्जाम आ गया, तब उस समय अफसोस हो रहा है, बेकार ये Science ले लिए थे, आर्ट्स ही लेते तो ज्यादा बेहतर होता। जब 12th का एग्जाम आया तो ये सोच रहे हैं बेकार आर्ट्स ले लिए थे, Science लेते तो कितना बढ़िया होता। कुछ लोग सोचेंगे कि Commerce लेते तो कितना बढ़िया होता, कहां से उसके चक्कर में पढ़ करके हम आर्ट्स ले लिए।
तो यहाँ पर दूसरे के चक्कर में नहीं पढ़ना है, दूसरे के बहकावे में नहीं जाना है। किस तरीके से कैसे डिसाइड करें कि हमें क्या करना है या हमें पता है, हमें क्या करना है भविष्य में, हमें क्या बनना है या हमें बनना है। यूपीएससी करना है, बीपीएससी करना है, सरकारी नौकरी करना है, इंजीनियरिंग करना है, मेडिकल करना है, सीए करना है, एनडीए में जाना है, एयरफोर्स में जाना है, नेवी में जाना है, कहां जाना है यह हमें डिसाइड करना है। समझ गए ना? तो इसलिए आपको जब यह सब कुछ डिसाइड करना है तो स्ट्रीम भी आप ही को चुनना पड़ेगा, आपके बदले कोई दूसरा को यहां पर परीक्षा देने और पढ़ने नहीं आएगा। तो जरा इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा। अगर कहा जाता है ना कि गाइडेंस यानी गाइड करने वाला एक बेहतर मिल जाए तो फिर वहां से मुश्किलें आसान हो जाती है। जब महाभारत का युद्ध शुरू हुआ था तो अर्जुन सोच में पड़ गए थे। उनको लगा था कि अब क्या होगा, हम युद्ध कैसे करेंगे, इधर सब अपने हैं, इधर हमारे गुरु हैं, हमारे पितामह हैं, हम आखिर लड़ाई करेंगे तो किससे करेंगे। सोच में पड़ गए थे, धर्म संकट में पड़ गए थे। वैसे ही प्यारे बच्चों, आप लोग भी अभी धर्म संकट में पड़े हुए हैं, सोच में पड़े हुए हैं कि आखिर <clears throat> Science लें कि आर्ट्स लें या Commerce लें। तब भगवान श्री कृष्ण आए थे और अर्जुन को गीता का उपदेश दिए थे और उसके बाद से महाभारत शुरू हुआ और जीते भी। यानी कि अगर कृष्ण भगवान नहीं होते, अगर एक उपदेश देने वाला नहीं होता, अगर एक ज्ञान देने वाला, एक सही मार्गदर्शन करने वाला उस समय अर्जुन के पास नहीं होता, तो फिर अर्जुन महाभारत नहीं जीत पाते। वैसे ही आप लोगों के लिए हम मार्गदर्शक बनकर आए हैं ताकि आप लोग अपनी लड़ाई खुद लड़ सकें और लड़ाई में जीते भी। तो चलिए प्यारे बच्चों, हम सबसे पहले बात कर लेते हैं Science, आर्ट्स और Commerce का। तीनों में से अभी तक आप लोगों को सबसे ज्यादा Confusion है कि कौन सा सब्जेक्ट लें ताकि हमारे लिए बेहतर हो। तो इस Confusion को हम दूर करने का आज प्रयास करते हैं और हम बारी बारी से आपको बताएंगे। सबसे पहले आर्ट्स के बारे में, Science के बारे में और Commerce के बारे में, सब कुछ के बारे में बताएंगे। अगर हम लोग बात करते हैं इलेवेंथ क्लास का, यानी कि कुल मिलाकर के बोल लें तो इंटर का, समझ गए ना, इलेवेंथ क्लास का या कुल मिलाकर के बोल लें तो इंटर का। अभी जो यह चैनल देख रहे हैं आप लोग, यह हमारा टारगेट बोर्ड 12th चैनल है, जहां पर आप लोगों को सिर्फ 12th से ही संबंधित वीडियो मिलेगा। हिंदी, इंग्लिश बिल्कुल फ्री पढ़ाई होगा, कोई इसके लिए चार्ज देना नहीं पड़ेगा। इलेवेंथ के इंग्लिश के लिए क्रिस सर का बैच है, वहां से आप लोग परचेज कर सकते हैं। बाकी 12th class बिल्कुल फ्री। बोर्ड हमारा नाम क्या है, टारगेट बोर्ड। तो टारगेट बोर्ड पर बोर्ड एग्जाम प्यारे बच्चों 12th और इलेवेंथ क्लास के लिए होगा, जिसमें हम हिंदी आपको 12th क्लास का पढ़ाएंगे, क्योंकि इंग्लिश पढ़ने का कोई सॉरी इलेवेंथ में हिंदी पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। बाकी इलेवेंथ में इंग्लिश, चूंकि आपको ग्रामर भी पढ़ाने हैं, बाकी जो इधर बुक है वो भी पढ़ाना है, तो इलेवेंथ में आपको पेड बैच में जरूर जुड़ना है, लेकिन 12th क्लास बिल्कुल फ्री होगा। तो चलिए प्यारे बच्चों, हम बात कर लेते हैं इलेवेंथ इंटर एडमिशन अभी तक तो नहीं लिए हैं, तो आखिर हम किस चीज में एडमिशन लें, Science, आर्ट्स या Commerce। सबसे पहले प्यारे बच्चों हम बात कर लेते हैं आर्ट्स सब्जेक्ट का। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आर्ट्स का, उसके बाद हम बात कर लेंगे Commerce का।
उसके बाद हम बात कर लेंगे Commerce का, और सबसे लास्ट में हम बात करेंगे Science का। समझ गए ना? सबसे लास्ट में हम बात करेंगे Science का, ठीक है? यहाँ तक किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है बता दीजिए जल्दी से। नहीं, हमें तो नहीं लगता है कि यहाँ तक किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम होना चाहिए। क्या? तो आर्ट्स, Commerce और Science, अगर हम Science की बात करें ना तो इसका सेक्टर बहुत बड़ा है, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं ना इतना बड़ा है यह। देखने में शब्द तो बड़ा छोटा है Science, विज्ञान, विज्ञान संकाय से हम लेने जा रहे हैं, लेकिन यह सेक्टर बहुत बड़ा है, जितना बड़ा सोचे ना उतना कम पड़ जाएगा। उसके बाद आता है आर्ट्स, यह भी छोटा नहीं है, यह भी बहुत बड़ा है, इसमें भी बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं, समझ गए? हिस्ट्री हो गया, सिविक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, सोशियोलॉजी हो गया, फिलोसफी हो गया, साइकोलॉजी हो गया, होम Science हो गया, बहुत सारे सेक्टर हैं, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं इसमें भी। बाकी Commerce के बारे में भी क्या क्या अपॉर्चुनिटी है, हम क्या बन सकते हैं, क्या अगर हम Commerce लेते हैं तो भविष्य में ज्यादा पैसा कमा सकते हैं कि नहीं कमा सकते हैं, क्या हम आर्ट्स लेंगे तो भविष्य में ज्यादा पैसा कमा सकते हैं कि नहीं कमाएंगे, इन सब चीजों के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे, तो जरा ध्यान से समझिए, जरा ध्यान से समझिएगा। चलिए सबसे पहले प्यारे बच्चों हम बात कर लेते हैं आर्ट्स का। सबसे पहले अगर हम बात कर लें आर्ट्स सब्जेक्ट का, तो आर्ट्स मुख्य रूप से वही लोग लेते हैं जिनको या तो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी होती है। देखिए जरा ध्यान से हम बताते हैं, जिनको या तो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करनी होती है, ठीक है ना, या फिर सिविल सर्विसेज। सिविल सर्विसेज बोले तो अगर आप लोगों का टारगेट है यूपीएससी करना तो यूपीएससी कर सकते हैं, अगर आप लोगों का टारगेट है बीपीएससी करना तो बीपीएससी कर सकते हैं। तो मुख्य रूप से आर्ट्स सब्जेक्ट वही लेते हैं जो यूपीएससी, बीपीएससी या फिर सरकारी नौकरी करते हैं। क्या यह जब जो Science लेंगे, जो Commerce लेंगे, वह सरकारी नौकरी का तैयारी नहीं कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अपॉर्चुनिटी इधर होता है, क्योंकि इधर पढ़ने के लिए आपके पास वो मटेरियल है जो कि आपको गवर्नमेंट जॉब में काम आएगा, जो कि आपको सिविल सर्विसेज में काम आएगा। तो इसलिए लोग आर्ट्स सब्जेक्ट लेते हैं अगर यूपीएससी का तैयारी करना है, बीपीएससी का तैयारी करना है। लेकिन क्या Science वाले यूपीएससी नहीं कर रहे हैं? ज्यादातर तो Science वाले ही निकाल रहे हैं ना। तो कैसे या कैसे संभव है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। लेकिन प्यारे बच्चों, आप लोगों को यूपीएससी करने के लिए, बीपीएससी करने के लिए क्या करना होगा? स्नातक करना होगा। स्नातक बोले तो बीए करना होगा, ठीक है ना, बीए बैचलर ऑफ आर्ट्स, जो कि इंटर के बाद होता है। तो अगर अभी आप लोग इंटर करते हैं तो दो साल तो इधर लग जाएगा और बीए करने में तीन साल, यानी कि तीन दो पांच साल, पांच साल के बाद ही आप तैयारी कर सकते हैं बीपीएससी यूपीएससी का। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो 12th class से ही तैयारी करना शुरू कर देते हैं, लेकिन मुख्य रूप से आपको 10th के बाद पांच साल देना होगा, तब जाकर के आप एलिजिबल हो पाएंगे यूपीएससी का एग्जाम देने के लिए।
और जब स्नातक आपका कंप्लीट होगा तो उसके बाद दो तीन साल तैयारी करेंगे, तब जाकर के आपका यूपीएससी क्लियर होगा। यानी कुल मिलाकर के टेंथ के बाद, टेंथ के बाद आपको सात आठ साल मेहनत करना होगा, तब जाकर के आप सिविल सर्विसेज क्रैक कर सकते हैं, यूपीएससी, बीपीएससी, तब जाकर के आपका जो लाइफ है वो बिल्कुल ब्राइट होगा। लेकिन गवर्नमेंट जॉब के लिए, गवर्नमेंट जॉब तो मैट्रिक पर भी मिल जाता है, इंटर पर भी मिल जाता है, ग्रेजुएशन पर भी मिल जाता है। यहाँ पर आप, आप, आपके पास अपॉर्चुनिटी है। देखते हैं ना, वैकेंसी निकलता है तो इंटर पास सभी छात्र इसके लिए एलिजिबल है, मैट्रिक पास सभी छात्र एलिजिबल हैं, जो बीए किए हुए हैं उनके लिए होता है। तो इस प्रकार से ना यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा। यूपीएससी, बीपीएससी, स्नातक, खास करके जो कमजोर छात्र हैं, जिनको आर्ट्स के प्रति यानी कि सामाजिक विज्ञान के प्रति थोड़ा ज्यादा रुचि है, जिनको हिस्ट्री में रुचि है, जिनको ज्योग्राफी में रुचि है, सामाजिक विज्ञान में जिनकी रुचि है, जो अर्थशास्त्री बनना चाहते हैं, भाई इधर आ जाइए ना, आर्ट्स, आर्ट्स में आपके पास बहुत बड़ा बड़ा अपॉर्चुनिटी है। अब हम बात कर लेते हैं Commerce का। आखिर Commerce में सर हमारे पास क्या अपॉर्चुनिटी है, क्या बन सकते हैं हम, कितना महत्व होगा Commerce का, तो जरा ध्यान से सुनिएगा। दामाद का नाम सुने हैं? दामाद, दामाद होता है कि दामाद होता है? ठीक है ना, चलिए <clears throat> दामाद का नाम जरूर सुने होंगे। दामाद को घर में कितना रिस्पेक्ट मिलता है? बहुत ज्यादा ना, बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट मिलता है। जब दामाद घर में आते हैं तो उन्हें बहुत ही ज्यादा आदर, सम्मान, रिस्पेक्ट मिलता है, सम्मानित किया जाता है। और वैसे ही प्यारे बच्चों, जितने सारे भी बड़े-बड़े कंपनियां हैं, तो कंपनी का जो मैनेजिंग करता है ना, जांच पड़ताल के लिए जाता है ना, वो सीए होता है। CA that means chartered accountant, जो कि पूरा हिसाब किताब का ब्यौरा लेता है। जैसे कहीं पर अगर रेड पड़ता है तो सीबीआई जांच होता है ना, वैसे ही समझिए ना कि कंपनी में जांच के लिए चार्टेड सीए लोग जाते हैं, समझ गए ना, चार्टर्ड अकाउंटेंट। तो चार्टेड अकाउंटेंट यानी कि सीए को ना कंपनी का दामाद कहा जाता है, सीए को कंपनी का दामाद कहा जाता है। Commerce से आप ले सकते हैं, समझ गए ना। यानी कि जितनी सारी भी कंपनियां हैं, अगर किसी कंपनी में आपका एंट्री हो जाए ना, इतना रिस्पेक्ट मिलेगा मत पूछिए। क्यों? क्योंकि आप किसी भी कंपनी के नींव को हिला सकते हैं, समझ गए, उतना रिस्पेक्ट मिलता है चार्टेड अकाउंटेंट। इसके अलावा सीएस भी कर सकते हैं, समझ गए ना, इसके अलावा आप सीएस भी कर सकते हैं। और भी सेक्टर है भाई, बैंकिंग कर सकते हैं, बैंकिंग में जा सकते हैं, बैंकिंग क्षेत्र में इतने सारे बैंक हैं, बैंक का मैनेजर बन जाइए भाई। इधर क्या करेंगे तो बैंकिंग में नहीं जाएंगे, जाएंगे, लेकिन इधर अपॉर्चुनिटी ज्यादा है। लेकिन इन सब चीजों के लिए प्यारे बच्चों आपको बीकॉम करना होगा। जैसे इधर हमको बीए करना होता था ना, बैचलर ऑफ आर्ट्स, इधर बैचलर ऑफ Commerce, बीकॉम करना होगा, मास्टर डिग्री लेना होगा तो एमकॉम करना होगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको यह सब डिग्रियां लेना पड़ेगा। हम अगर बात करते हैं सिर्फ डिग्री का, तो डिग्री यहां पर आपको मिल जाएगा, डिग्री सिर्फ आपको यहां पर मिल जाएगा, यह सब एडिशनल कोर्स है। तो यहां पर सीए का, सीएस का, बैंकिंग का, यहां पर भी बहुत सारे अपॉर्चुनिटी हैं, ठीक है।
ढेर सारे अपॉर्चुनिटी हैं। अब हम बात कर लेते हैं Science का। तो Science, अगर कोई बच्चा सोचता है कि हमें Science लेना है तो उसके मन में दो ही सवाल आते हैं, दो ही ख्याल आते हैं, या तो मेडिकल या तो इंजीनियरिंग। अगर कोई बच्चा Science लेने के बारे में विचार करता है ना, तो उसके मन में सबसे पहले दो चीज आता है, हमें इंजीनियर बनना है, हमें डॉक्टर बनना है, समझ गए। या फिर अगर किसी को एनडीए में जाना है तो वो बच्चे ले लेते हैं कि हमें एनडीए में जाना है। तो अगर Science की बात किया जाए तो Science में मुख्य रूप से क्या मेडिकल होता है, ठीक है ना, मेडिकल होता है, और दूसरा सेक्टर है इंजीनियर का, ठीक है, दूसरा सेक्टर है इंजीनियर का। यानी कि अगर बच्चे Science के बारे में विचार करते हैं तो उनके मन में सबसे पहला दो ही सवाल आता है। आप लोग भी अगर Science के बारे में सोचते होंगे कि हमें Science लेना है ना, तो आपके मन में दो सवाल आते होंगे, मेडिकल और इंजीनियर, ठीक है। तो मेडिकल की तैयारी में बहुत सारे बच्चे लग जाते हैं और मेडिकल करने के लिए आपको लेना पड़ता है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। यहां पर मैथ आप लोग नहीं ले सकते हैं। अगर डॉक्टर बनना है ना तो आपको बायोलॉजी लेना पड़ेगा, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। अगर इंजीनियरिंग करना है तो इसके लिए पीसीएम यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ लेना पड़ता है। अब बात करें कि सर ज्यादा बेटर कौन है, पीसीबी या फिर पीसीएम? हम आपको बताते हैं पर्सनली ज्यादा अपॉर्चुनिटी इधर है पीसीएम में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में, समझ गए ना। ऐसा नहीं है कि बायोलॉजी लेने के बाद अगर आप डॉक्टर बने तो बने, नहीं तो आपका कहानी खत्म, ऐसा कोई बात नहीं है। आप लोगों को ना डॉक्टर बनने के लिए नीट का एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ता है, ठीक है, नीट का एग्जाम क्वालिफाई आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। बाकी इंजीनियर बनने के लिए आप लोगों को आईआईटी करना होगा, ठीक है ना। इसके अलावा ट्रिपल आईटी होता है, ट्रिपल आईटी होता है, ये करना होगा। इसके अलावा एनआईटी, एनआईटी में आप लोग जा सकते हैं, मेंस का एग्जाम देते हैं तो एनआईटी में, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों यहां पर आपके पास बहुत बड़े बड़े अपॉर्चुनिटी हैं, ठीक है ना। पीसीएम यानी कि खास करके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ लेते हैं ना, तो यहां पर आप कह सकते हैं कि राजा महाराजा जैसा जिंदगी गुजार सकते हैं। जैसे अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं, आईआईटी कॉलेज में हैं, तो बड़े बड़े जो नामी आईआईटी कॉलेज होते हैं ना, असली दुनिया के टैलेंटेड लोग यहीं छिपे हुए रहते हैं, समझ गए ना। दुनिया में सबसे ज्यादा टैलेंटेड लोग यहीं पर छिपे हुए रहते हैं। कहां? आईआईटी कॉलेज में। इसलिए जितनी सारी भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, एप्पल हो गया, और भी जितनी नामी नामी कंपनियां आप लोग देख रहे हैं ना, फेसबुक हो गया, सब बड़ी बड़ी कंपनियां यहां से लड़के को उठाते हैं, क्योंकि उन कंपनियों को भी पता है कि हमें टैलेंट कहां पर मिलेगा, यहां पर मिलेगा, समझ गए। हमें टैलेंट कहां पर मिलेगा, यहां पर इंजीनियरिंग कॉलेज में मिलेगा। यहां पर बच्चे का क्या होता है, प्लेसमेंट होता है। यहां से डायरेक्ट बच्चे को पैकेज पर उठाया जाता है, तीन करोड़ चार करोड़ का पैकेज। अभी गूगल का सीईओ जानते हैं कौन है? सुंदरलाल पिचाई। कितने बड़े, मतलब कि गूगल को कितना आगे बढ़ा दिए। अभी आप लोग गूगल मैप देखते हैं, गूगल ड्राइव देखते हैं, और भी ना जाने क्या क्या चीज देखते हैं, सब सुंदरलाल पिचाई का देन है, समझ गए ना। हर एक क्षेत्र में गूगल है। अगर आपको लगता है ना कि गूगल कुछ भी नहीं है, बस एक सर्च मशीन है, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं।
आप पर पूरा कमांड अभी गूगल का है, आप पर पूरा कमांड अभी गूगल का है। आप लोग ना फ्लिपकार्ट पर जाकर के एक चीज सर्च मारिएगा, समझ गए? आपको हम बता रहे हैं किस तरीके से आप पर वो कमांड किए हुए हैं। आप ना फ्लिपकार्ट पर जाकर के गूगल पर, सॉरी फ्लिपकार्ट पर जाकर के कोई भी सामान सर्च करिए। जैसे हमें एक मोबाइल लेना है तो आप मोबाइल सर्च कर लीजिए, हमें एक शर्ट लेना है ना तो शर्ट जाकर के सर्च कर लीजिए, ठीक है ना। कोई भी चीज, घड़ी लेना है तो घड़ी सर्च कर लीजिए। उसके बाद चाहे आप फेसबुक खोल लीजिए, चाहे आप गूगल खोल लीजिए, चाहे कोनो चीज खोल लीजिए, हर एक जगह आपको मोबाइल घड़ी का ही ऐड दिखाएगा। आखिर गूगल को कैसे पता कि हमें घड़ी चाहिए, हमें मोबाइल चाहिए? डाटा कहीं ना कहीं फ्लिपकार्ट ने शेयर किया, फ्लिपकार्ट ने डाटा शेयर किया, ठीक है ना। तो डाटा शेयरिंग होता है। तो इस तरीके से ना आप पर पूरा कमांड गूगल का है। आप किधर जा रहे हो, लोकेशन सर्च मारते हो ना आप लोग, किधर जा रहे हो, यह चीज किसको पता है? गूगल को पता है, ठीक है ना। आप लोग बोलते हैं गूगल असिस्टेंट, कुछ भी हम बोलते हैं गूगल को पता चल जाता है। तो आमतौर पर हम अपने जिंदगी में जो काम कर रहे हैं वो भी तो गूगल को पता चल जाता होगा। यानी कि हम पर पूरा कमांड है, हम क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, हमारी इच्छा क्या है, हम किससे बात कर रहे हैं, किससे बात नहीं कर रहे हैं, हम मोबाइल पर क्या सर्च कर रहे हैं, हम क्या देखना चाह रहे हैं, क्या हम पढ़ना चाह रहे हैं, सब कुछ गूगल को पता है। गूगल पर पूरा कमांड है, समझ गए ना। और इतना टेक्नोलॉजी आता कहां से है? यहीं से आता है, ठीक है ना। टेक्नोलॉजी वाले बच्चे, टेक्नोलॉजी वाले जो लोग हैं कहां से आते हैं? आईआईटी एनआईटी से ही आते हैं, समझ गए। तो हर एक क्षेत्र में जो भी बड़े बड़े लोग हैं, और हाँ एक एक बड़ा और अपॉर्चुनिटी है, आप देखिएगा कि जितने सारे भी लोग यूपीएससी क्लियर करते हैं, यूपीएससी क्लियर करने वाले में से अधिकांश जो लोग होते हैं ना वो आईआईटी निकाले रहते हैं, आईआईटी पहले से किए हुए हैं। क्यों भाई? वो तो आर्ट्स नहीं लिए, वो तो Science लिए, इंजीनियरिंग किए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लिए, फिर यूपीएससी कैसे निकाल लिए? बहुत आसान है। आप सोच करके देखिए ना कि दुनिया का सबसे टफेस्ट एग्जाम माना जाता है आईआईटी को, दुनिया का सबसे हार्ड एग्जाम माना जाता है आईआईटी को। और जो बच्चा दुनिया का सबसे हार्ड एग्जाम निकाल सकता है वो क्या भारत का सबसे हार्ड एग्जाम नहीं निकाल सकता है? आसानी से निकाल लेगा। तो इसलिए बहुत सारे, जब हम देखिए 12th टॉपर जो आयुषी है ना, उनका जब हम इंटरव्यू लिए थे तो उनका कहना था कि सर पहले हम आईआईटी करेंगे और इधर से होते हुए हम इधर यूपीएससी की तरफ जाएंगे। तो कुल मिलाकर के बहुत सारे बच्चों का ऐसा रहता है कि सर पहले हम अपना टेक्नोलॉजी बढ़ाएंगे, सोचने का क्षमता, जो आईआईटी वाले जो बच्चे होते हैं ना, इनके पास सोचने का क्षमता होता है, कुछ अद्भुत सोचने का। अगर आप यहां तक सोचते हैं ना तो आईआईटी जो क्रैक कर लिया है वो यहां तक सोचेगा, उनका सोच यहां से शुरू ही होता है, समझ गए ना, उनका सोच यहां से शुरू होता है। या फिर कुछ स्टार्टअप करना चाहते हैं, कोई कंपनी खोलना चाहते हैं, देखिएगा बड़ी बड़ी कंपनियां, ओला हो गया, जोमेटो हो गया, आजकल आपके घर में होम डिलीवरी हो जा रहा है, जोमेटो तुरंत मोबाइल से ऑर्डर करो, स्विगी आ गया, जोमेटो आ गया, उसके मालिक कौन है? सब उसके मालिक कौन है? आईआईटीएन है, समझ गए ना, उसके मालिक आईआईटीएन है, समझ गए।
आज आप दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जानते हैं, आईआईटीएन है, ठीक है ना। हमारे बिहार के मुख्यमंत्री को देख लीजिए भाई, वो भी इंजीनियर थे, एनआईटी कॉलेज पटना से वो इंजीनियरिंग किए थे, यानी कि उनका भी सपना था इंजीनियर बनने का, लेकिन बन गए मुख्यमंत्री और मन मतलब जिस फील्ड में गए तो हल्का मचा दिए। तो जिनके पास टेक्नोलॉजी होता है ना, आईआईटी हो गए, एनआईटी वाले जो बच्चे होते हैं ना, उनके पास सोचने का क्षमता होता है किसी भी चीजों को हम किस तरीके से करें कि बहुत आगे तक जाएं। अब देखिए, आप देख लीजिए अरविंद केजरीवाल, सोचने का क्षमता था, आज दिल्ली पर राज कर रहे हैं, पंजाब पर राज कर रहे हैं। क्या मुख्यमंत्री के बारे में बात करते हैं बिहार के, देख लीजिए भाई बिहार पर राज कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो यहां पर ना बहुत सारे अपॉर्चुनिटी हैं आपके पास। तो हम इसलिए हम शुरुआत में ही बोले कि यह वाला क्षेत्र बहुत बड़ा है, इसके बारे में जितना सोचोगे ना कम पड़ जाएगा, जितना भी सोच लोगे ना सब कम पड़ जाएगा। तो इसलिए यह क्षेत्र बहुत बड़ा है। तो अब डिसाइड आपको करना है कि हमें क्या लेना है, Science लेना है कि आर्ट्स लेना है या फिर Commerce लेना है, क्या बनना चाहते हो। और हाँ, एनडीए के बारे में हम विचार करते हैं। Science वाले बच्चे क्या आप सिर्फ इंजीनियर ही बन सकते हैं? नहीं, बहुत सारे बच्चे एनडीए भाई एनडीए में जाना चाहते हैं। जैसे अभी अब की बार देख लीजिए ना, रुमान अशरफ जो 10th class के टॉपर निकले, उनका कहना था कि सर हम एनडीए में जाना चाहते हैं, देश की सेवा करना चाहते हैं, लेफ्टिनेंट बनना चाहते हैं, जनरल बनना चाहते हैं। तो वैसे लोगों के पास अपॉर्चुनिटी है भाई, आप जा सकते हैं, समझ गए ना। आप कहाँ Science लेकर के, Science लेकर के आप एनडीए में जा सकते हैं, समझ गए। मैथ लेकर के, Science में भी क्या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेकर के, बायोलॉजी लेकर के आप इधर नहीं जाएंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ लेकर के, समझ गए ना। तो बहुत बड़ा सेक्टर है Science, जिसके बारे में आप कल्पना नहीं किए होंगे, इतना बड़ा सेक्टर Science है। तो कुल मिलाकर के ना आप लोगों को इधर ध्यान देना पड़ेगा, समझ गए। तो अब आप लोगों को खुद डिसाइड करना है कि हमें करना क्या है, समझ गए ना। Science लेना है, आर्ट्स लेना है और Commerce लेना है, क्या करना है हमें। अब बात करते हैं प्यारे बच्चों, हम आपको क्या तैयारी करा सकते हैं Science में, Commerce में और आर्ट्स में। चलिए बात कर लेते हैं। हम आप लोगों के लिए <clears throat> नया बैच लेकर के बहुत जल्द आ रहे हैं। तो हिंदी तो हम आपको पढ़ाएंगे ही, समझ गए ना, हिंदी तो हम आपको पढ़ाएंगे ही 12th class का, समझ गए ना। इसके अलावा इंग्लिश आपको क्रिस सर पढ़ाएंगे ही, इंग्लिश आपको क्रिस सर पढ़ाएंगे ही। इसके अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, समझ गए ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री, फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए दो सबसे धाकड़ टीचर से हमारा बातचीत हुआ है। दो टीचर जो कि बहुत बड़े फेमस टीचर हैं, अभी हम नाम बताना उचित नहीं समझ रहे हैं जब तक सब कुछ कंफर्म नहीं हो जाता। तो दो टीचर बहुत बड़े धाकड़ हैं, उनका अगर बैच टूटता है तो समझ लीजिए ना कि बाईपास जाम हो जाता है, इतना बड़ा बड़ा बैच चलता है उनका, समझ गए। सबसे स्टार टीचर बिहार के एक बड़े शहर का, बिहार के एक बड़े शहर का सबसे स्टार टीचर, जो आज नहीं बल्कि आज पंद्रह साल से मार्केट पर कब्जा किए हुए हैं, पंद्रह साल से मार्केट पर कब्जा किए हुए हैं, वैसे टीचर को हम लॉन्च करने जा रहे हैं टारगेट बोर्ड पर। अब जाहिर सी बात है भाई कि वैसे टीचर को लाने के लिए कुछ खर्च भी करने होंगे, उनको भाई सैलरी भी चाहिए, तो ये सैलरी कहाँ से आएगा? तो आप जितने सारे भी बच्चे हैं आप ही लोग से थोड़े बहुत लिए जाएंगे। तो जाहिर सी बात है कि जो भी क्लास चलेगा पेड क्लास चलेगा। लेकिन हाँ, चूंकि हम हैं तो फिर सोचना क्या, हिंदी हम अपना फ्री पढ़ाएंगे। क्रिस सर हैं तो सोचना क्या, क्रिस सर इलेवेंथ में पेड बैच चलाएंगे, इलेवेंथ में पेड बैच चलाएंगे। जो बच्चे इलेवेंथ का इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं, बेसिक, एकदम बेसिक, शुरू से लेकर के अंत तक बेसिक मजबूत करना चाहते हैं, तो आप लोगों को इलेवेंथ में पेड बैच परचेज करना होगा 499 का। बाकी ट्वेल्थ में, अगर ट्वेल्थ की बात करें तो ट्वेल्थ में क्रिस सर इंग्लिश एकदम फ्री पढ़ाएंगे, कोई पैसा नहीं लिया जाएगा। बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए दो स्टार टीचर आ रहे हैं जो कि आपको बहुत जल्द पढ़ाएंगे। तो कुल मिलाकर के ना आप लोगों के लिए बहुत बड़ा प्लानिंग है और बहुत जल्द कोर्स भी स्टार्ट हो जाएगा। बाकी मैथ के लिए भी टीचर आ जाएंगे भाई, मैथ के लिए भी स्टार टीचर को ही हम लॉन्च करने जा रहे हैं, क्योंकि अब अपना जो क्षेत्र है उसे बढ़ाना है। जब हम मैट्रिक में टॉपर दे सकते हैं तो क्यों ना प्रयास करें कि इंटर में भी टॉपर दे सकें। इसलिए हमने एक छोटा सा प्रयास किया है और हमें लगता है कि बहुत सारे बच्चे इस कोर्स को परचेज करेंगे। बहुत सारे बच्चों के मन में Confusion आएगा कि sir Hindi medium English medium. कुल मिलाकर के बता दें कि फिजिक्स और केमिस्ट्री जो है वह दोनों लैंग्वेज में होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों मिक्स भी कर सकते हैं। ज्यादातर हिंदी चूंकि बिहार के बच्चे हैं, हमें पता है आप लोगों को कितनी इंग्लिश आती है, हमें पता है, तो इसलिए उस हिसाब से ही करवाया जाएगा। तो कुल मिलाकर के यह बैच बहुत जल्द लॉन्च होने जा रहा है और ट्वेल्थ क्लास वाले बच्चों के लिए भी एक बड़ा अपॉर्चुनिटी है, आप लोग पढ़ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के मुख्य रूप से हमारा ध्येय था, हमारा लक्ष्य था, टारगेट था कि आप लोगों को आर्ट्स, Commerce और Science के बारे में बताना, और अब हमें लगता है कि आप लोग समझ गए होंगे। अब यहां के बाद से अगर किसी प्रकार का कोई Confusion है तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं। लड़कियां बार बार पूछती है कि सर हम क्या लें, हम क्या लें। तो देखिए, हम आपको ऐसा कहना चाहते हैं ना कि लड़कों और लड़कियां में कोई फर्क नहीं है, आपकी जो इच्छा करे आप ले लीजिए, समझ गए ना, अपने हिसाब से कि हाँ हम कितना पढ़ने में तेज हैं, क्या कर सकते हैं, हम भी बेहतर कर सकते हैं, ये सब सोच करके आप खुद ही इन सब चीजों को कर लीजिए, ठीक है। <clears throat> तो हमें लगता है कि अब आप लोग समझ गए होंगे। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मुख्य रूप से हम आपको बहुत बड़ी चीज बता दिए हैं, जिसका कि आप लोगों को बहुत लंबा इंतजार था। जब से रिजल्ट निकले हैं बच्चे परेशान कर रहे थे कि सर इस पर एक वीडियो बना दीजिए, वीडियो आपका बन चुका है। मिलते हैं प्यारे बच्चों किसी अगली वीडियो में, और अब इस चैनल पर भी कल से आप लोगों के लिए हिंदी स्टार्ट हो जाएगा और बाकी रेगुलर चलते रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।